Hello everyone, welcome back to my channel NCERT fully solved with Shelly. तो आज हम करने जा रहे हैं chapter number third class fourth का स्टोरी है जो Nasruddin's Aim, ठीक है, कि नसरुद्दीन का निशाना। So one day Nasruddin was chatting with his friends. एक दिन जो नसरुद्दीन था वो अपने दोस्तों के साथ ऐसे गप्पे लड़ा रहा था, बातें कर रहा था। He began to boast, वो अपने वाह वाही लूटने लगा। That no one can match my skill in archery, मेरी आर्चरी में कोई मेरे साथ मैच अप नहीं कर सकता, मैं बहुत गुणवानी हूँ इसमें। I string the bow, take aim and shoot the arrow. मैं बो को अपने उसमें स्ट्रिंग में लेता हूँ, एम लगाता हूँ, निशाना देखता हूँ कि किस पे लगाना है और एरो को शूट कर देता हूँ, उसको छोड़ देता हूँ। फुश, the arrow is sure to hit right on target. और वो श्योर होता है कि जो एरो है वो पक्का उस टारगेट पे ही जाएगा, ठीक है। तो ये अपनी वाहवाही वो लुटा रहा था, ऐसे कर रहा था कि भाई मैं तो बहुत बढ़िया खिलाड़ी हूँ, ठीक है। उसके बाद क्या आता है, हियरिंग दिस, ऐसा सुनने पे one of his friends immediately brought a bow and some arrows. एक दोस्त ने क्या करा, कहता चलो देखते हैं। उसने क्या करा, वो बो और एरोज ले आया। बो आप देख रहे हो, ये जो साइड में पर्पल वाले, इसके, जिसने पर्पल ड्रेस पहनी है उसके हाथ में है ना, तीर कमान जिसको कहते हैं, वो है बो और सम एरोज। एरोज कौन से होते हैं, तीर, ठीक है। गिविंग देम टू नसरुद्दीन, उसने ये नसरुद्दीन को दिए और कहा, हेर नसरुद्दीन, ये रहे नसरुद्दीन, इन इस तीर कमान को लो, take this bow and arrows. Then pointing towards the target he said, aim at the target and shoot an arrow. उसने पॉइंट करा अपनी उंगली से कि वो रहा आपका टारगेट, उस पर एम करो, उस पर निशाना लगाओ और एरो को छोड़ दो, यहाँ से शूट करो, ठीक है। Nasruddin held the bow in his hands. Nasruddin ने अपने हाथों में लिया, strung it, aimed at the target and shot an arrow. उसने क्या किया, उसने लिया अपने तीर कमान और दे दिया उसको टारगेट की तरफ और छोड़ दिया। वू, the arrow didn't hit the target, arrow लगा ही नहीं निशाने पे। Instead it fell down somewhere in the middle. और वो क्या हुआ कि वो मिडल में, बीच रास्ते में कहीं पे गिर गया। हा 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 हा, हिज फ्रेंड स्टार्टेड लाफिंग, सब हंसने लगे। ऑब्वियसली हमारे सामने भी कोई ऐसे करेगा तो हम भी तो हंसेंगे ना कि यार तुम तो इतनी वाह वाह लूट रहे थे, तुम तो अपनी इतनी तारीफें कर रहे थे और तुम्हें आता तो कुछ भी नहीं। So they said, hey Nasruddin, is this your best aim? क्या यही तुम्हारा सबसे बढ़िया एम है, यही सबसे बढ़िया निशाना है? ओह नो, वो कहता ओह नहीं नहीं, नॉट एट ऑल, बिल्कुल भी नहीं। डिफेंडिंग हिमसेल्फ, वो अपने आप को बचाता हुआ, नसरुद्दीन बचा रहा था ना, डिफेंडिंग मीन्स अपने आप को बचाना। दिस वॉजंट माई एम, ये मेरा निशाना नहीं था। इट वॉज आज़ाद्स एम, ये तो आज़ाद का एम था। I just showed you how Azad shoots an arrow. उसने चालाकी से कहा कि ये तो मैं आपको आज़ाद का बता रहा था, आज़ाद एक और दोस्त था, कि आज़ाद ऐसे निशाना मारता है। Saying this, Nasruddin picked up another arrow, arrow.
इतने में नसरुद्दीन ने दोबारा एक तीर उठाया। Once again he strung the bow, उसने फिर से उसमें डाला, निशाना डाला और खींच दिया, लगा दिया। This time the arrow fell a little further from where it had fallen before. इस बार क्या हुआ, एरो जो था वो थोड़ा सा आगे जाके गिरा, जब जहाँ पे पहले गिरा था उससे थोड़ा सा आगे गिरा। But it certainly didn't hit the target. लेकिन वो श्योरली, सर्टनली मीन्स श्योरली, उसने हिट तो नहीं किया, निशाना पे तो नहीं लगा। फिर उन्होंने नासरुद्दीन से पूछा, and thus this must be how you shoot an arrow, कि हाँ इसी तरीके से तुम तीर चलाते होगे। आ, नसरुद्दीन ने फिर बोला, अरे नहीं नहीं, even this aim was not mine, ये भी निशाना जो था वो मेरा नहीं था, ये तो चीफ गार्ड का एम था कि चीफ गार्ड जो है वो ऐसे निशाना लगाता है। Now somebody remarked, अब किसी ने टिप्पणी दी, well now who is next on the list, कि अब तुम्हारी लिस्ट में अगला कौन है। Hearing this all the friends burst out laughing, उसके सारे दोस्त बहुत ऊंची ऊंची से हंसने लग गए। Nasruddin didn't say a word, इस बार नसरुद्दीन ने कुछ नहीं बोला, उसने एकदम से अपना चुपचाप उठाया और फिर एरो लगा दिया। पर लेकिन again and this time Nasruddin was really lucky, the arrow hit right on the target. ओह, इस बार नसरुद्दीन लकी रहा, उसने जैसे ही उठाया तो जो उसका निशाना था, जो उसका तीर था, वो डायरेक्ट निशाने पे लग गया। अरे देखा, आपको दिखा रहे हैं ना, दिस इज आर्चरी गेम, इसको आर्चरी कहते हैं। तो वो बिल्कुल निशाने पे लगा हुआ है तीर। एवरीबॉडी स्टेयर्ड एट नसरुद्दीन, सब नसरुद्दीन की तरफ घूर के देखने लगे। Their mouths gape in amazement, उनके मुंह खुले के खुले रह गए एकदम, उसमें अमेजमेंट, बिल्कुल वो हैरान हो गए थे, खु-, ऐसे अमेज हो गए थे। Before anyone could say anything, इससे पहले कि कोई कुछ कहता, नसरुद्दीन से सेड ट्रम्फेंटली, ट्रम्फेंटली मीन्स जब खुशी से कोई बोलता है, नसरुद्दीन ने खुशी से बोला, did you see that, it was my aim. बिल्कुल प्राउडली उसने बोला कि अरे देखा, ये मेरा निशाना था। ठीक है, तो इस तरीके से स्टोरी खत्म होती है। काफ़ी इंटरेस्टिंग स्टोरी थी। So what are the new words? New words हैं chatting, archery, string, target, defending, amazement and triumphantly. Chatting means जब गप्पे लड़ाते हैं हम। आर्चरी मीन्स जो ये गेम हम खेलते हैं ना तीर कमान के साथ, निशाने पे तीर लगाते हैं, उसको कहते हैं आर्चरी। स्ट्रिंग, स्ट्रिंग क्या होता है? जो तीर का, जो कमान का धागा, लंबा सा एक स्ट्रिंग देखोगे धागा सा होता है, वो होता है स्ट्रिंग। टारगेट, टारगेट मीन्स निशाना। डिफेंडिंग अपने आप को बचाना। अमेजमेंट बहुत हैरानगी से, खुशी से ऐसे देखना। ट्रिम्फेंटली बहुत खुशी से और प्राउडली। ठीक है, सो क्वेश्चन आंसर्स पे आते हैं अब हम। <clears throat> What did Nasruddin boast about? Nasruddin किसके, किस चीज़ के बारे में बोस्ट कर रहा था? बोस्ट मीन्स अपनी तारीफें खुद से कर रहा था। नासरुद्दीन बोस्टेड अबाउट हिज, आप ऊपर देखो क्या ए वन लिखा है ना, that is answer number 1। Nasruddin boasted about his skill in archery. वो अपने, अपनी गुण को बता रहा था कि मैं आर्चरी में कितना स्किलफुल हूँ। ठीक है, Second question is, why did Nasruddin take someone else's name each time he missed the target? Nasruddin ने हर बार किसी और का नाम क्यों लिया जैसे जैसे उसने टारगेट मिस किया? आंसर नंबर टू देखोगे आप, ए टू लिखा हुआ है। He did so to defend himself. उसने ऐसा इसलिए करा था ताकि वो खुद को बचा सके। He didn't want to show his failure on his skill in archery. वो अपने निशाने, जो आर्चरी की स्किल था उसमें अपने आप को फेलियर नहीं दिखा सकता था, वो नहीं दिखाना चाहता था। So he took someone else's name each time he missed the target. इसलिए उसने हर बार किसी और का नाम लिया जैसे जैसे उसका टारगेट मिस हुआ। ठीक है। So third question is, why did Nasruddin say it was my aim the third time? Nasruddin ने तीसरी बार क्यों कह दिया कि ये तो मेरा निशाना था? नसरुद्दीन ने तीसरी बार इसलिए कहा, आंसर थ्री पे लिखा है, he was lucky in his third attempt. ये है A double T E M P T, right, A double T E M P T, attempt. He was lucky in his third attempt, he successfully hit target, so he said it was my aim. ठीक है, तो वो लकी था अपने थर्ड अटेम्प्ट में और उसने टारगेट अच्छे से हिट कर दिया, तो इसने, इसलिए इसने कह दिया कि अरे ये तो मेरा ही टारगेट था। ठीक है, so question number four is, do you think Nasruddin was good at archery? क्या आपको सच में लगता है कि नसरुद्दीन अच्छा था आर्चरी में? I don't think he was good at archery, he only boasted about it before his friends. मुझे नहीं लगता कि वो बहुत अच्छा था आर्चरी में, वो सिर्फ वाहवाही लूट रहा था अपनी और कुछ नहीं कर रहा था, राइट? तो ये आप आंसर्स लिख सकते हो। Read and enjoy. Nasruddin Hodja. One day the king forced Nasruddin Hodja to go on a hunt with him. एक दिन जो राजा था उसने नसरुद्दीन को कहा चलो आज शिकार पे चलते हैं। When the hunting, uh, party returned in the evening, जब, uh, हंटिंग पार्टी जो थी वो जो वापस आई शाम को, तो उन्होंने पूछा, उनसे पूछा कि how did the hunt go, तुम्हारा शिकार कैसा गया? तो वो कहता है इट वाज वंडरफुल। तो उसने बोला कि बहुत अच्छा गया। वो पूछता है कि क्या आपने किसी जानवर को मारा? वो कहते नहीं। तो वो कहते हैं कि क्या तुमने किसी जानवर का पीछा किया? Did you chase any animal? Chase मतलब पीछा करना। तो वो कहता है नहीं। वो कहता है कि did you see any animal, क्या आपने किसी जानवर को देखा? वो कहता है नहीं। वो कहता है then why do you say the hunt was wonderful, तुमने क्यों कहा कि शिकार बहुत बढ़िया रहा? वो कहता है ओह my dear, when you go to hunt such dangerous animals, कि जब तुम इतने खतरनाक जानवरों का शिकार करने जाते हो, it is always marvellous not to come across any. सबसे बढ़िया बात यही होती है कि आपको कोई भी ना दिखे, क्योंकि ऑब्वियसली आप बच जाओगे ना, क्योंकि वो भी मार सकते हैं आपको। तो वो इस तरीके से कह रहे हैं be a Nasruddin Hodja yourself. ठीक है, तो अभी आपको खुद से करना है।
वो यहाँ पे एक बुजुर्ग महिला जा रही है, ओल्ड लेडी जा रही है और वो गिर जाते हैं। तो वो कहते हैं आर यू हर्ट, कि क्या आपको चोट लगी, right. What would have you done if your grandmother slipped. ये अब आपको बताना है कि आपने क्या किया होगा, ठीक है। तो ये आप खुद से कर सकते हो। नेक्स्ट इज वर्ड बिल्डिंग। अब वर्ड बिल्डिंग में shoot the arrow and hit the target by matching the words with the correct meanings. अब आपने एरोज को शूट करना है आर्चरीज में कि किसके मतलब सही है, ठीक है। अब चैटिंग का मतलब क्या होता है, देखो नीचे टॉकिंग नॉम इनफॉर्मली, मतलब जैसे गप्पे लड़ाना। इनफॉर्म फॉर्मली मीन्स किसी, जैसे हम फॉर्मली टीचर से बात करते हैं, अब घर पे तो हम फॉर्मली नहीं बात करते ना, हम जैसे जैसे मन करता है वैसे बात करते हैं, गप्पे लड़ाते हैं, तो उसको कहते हैं chatting. Next is amazement. Amazement means great surprise, बहुत बढ़िया सरप्राइज दिखता है जब। Archery, shooting with a bow and arrow, वही गेम का नाम है archery. Then is defending. Defending means खुद को बचाना अटैक से, protecting, protecting from attack. Target is the goal intended to be hit. Target मतलब कि गोल जिस पे निशाना लगा के सो दैट हिट हो सके। ट्रिम्फेंटली मतलब हैप्पीली एंड प्राउडली, खुशी से और प्राउडली, ठीक है। Replace the bold word words with word from the quiver and rewrite the sentence. तो अभी हमें सेंटेंस बनाना है। ये जो राइट साइड पे आपको ये क्विवर दिख रहा है ना, इसमें टारगेट, सर्टनली, रिमार्क्ड ऑन लिखा है, इसमें से हमें सेट करना है बोल्ड वालों को चेंज करके, ठीक है। अब फर्स्ट है in no time she hit the target, she hit the object she aimed at, ठीक है। अब हम इसको क्या लिख सकते हैं, in no time she hit the target. Object she aimed at, target भी तो होता है ना, तो उसी को टारगेट कहते हैं। So in no time she hit the target. Next है Nasruddin was surely not a good archer. तो नसरुद्दीन वाज श्योरली को और क्या कह सकते हैं, certainly. So he was certainly not a good archer. The teacher said something about his good handwriting. He felt very happy. Teacher ने कुछ टिप्पणी दी उसकी अच्छी हैंड राइटिंग पे और उसे बहुत अच्छा लगा। The teacher remarked on his good handwriting and he felt very happy. तो सेड समथिंग अबाउट को हम क्या लिख देंगे, रिमार्क्ड, ठीक है। अब यहाँ पे राहुल गुप्ता की पिक्चर दी हुई है। Using the clues given write a paragraph about him in your notebook. अब आपको ये जो मैंने यहाँ पे लिखी है आपको कहाँ लिखनी है, ये सारी चीज़ें इन लाइन्स पे लिखनी है। ये हमारे क्लूज हैं, Indian cricket, eight hours practices, eat, eats healthy food, runs 2 kilometers every day and batsman, right? So the answer is Rahul Gupta is a well-known name in the Indian cricket. He eats healthy food. He runs 2 kilometers every day. He is a good batsman. He practices for 8 hours every day in order to maintain his position in the Indian cricket team. ठीक है, एक राहुल गुप्ता एक बहुत जाना माना क्रिकेटर है इंडियन क्रिकेट टीम का।
बहुत वो हेल्दी फूड खाता है, अच्छा खाना खाता है और वो हर रोज़ दो किलोमीटर भागता है। वो अच्छा बैट्समैन है। ही प्रैक्टिस फॉर एट आठ घंटों के लिए हर रोज़ वो प्रैक्टिस करता है सो that उसकी इंडियन क्रिकेट टीम में पोजीशन बनी रहे। ठीक है, अब आते हैं दिस इज़ राजीव फैमिली। ये राजीव की फैमिली है, ये जो छह पिक्चर्स हैं, they are healthy family, healthy family है। See what each one does to remain healthy. हर एक जना क्या करता है हेल्दी बनने के लिए, तो हम देखते हैं। ठीक है, अब ये देखो, ये दिखा रखे हैं आपने, इनकी साइड पे यहाँ पे नीचे लिख देना है कि क्या कर रहे हैं वो। Father, father is lifting weights. ठीक है, मैंने यहाँ पे आपको लेफ्ट साइड पे लिख रखे हैं, तो वो एज इट इज़ आप यहाँ पे लिख सकते हो नीचे। ठीक है, इनकी डायग्राम्स के साथ। फादर इज लिफ्टिंग वेट्स। अब मदर की पिक्चर पे देखोगे तो मदर इज डूइंग योगा और Sita, Sita is skipping, grandpa is walking, grandpa is walking, grandpa walk कर रहे हैं ना, तो दादू, ग्रैंडपा इज वॉकिंग। ग्रैंडमा, दादी क्या कर रही है? ग्रैंडमा इज ड्रिंकिंग मिल्क, वो दूध पी रही है हेल्दी रहने के लिए। And what is Rajiv doing? Rajiv is jogging, वो भाग रहा है। ठीक है, तो वो जॉगिंग कर रहा है। या आप एज इट इज़ ये वाले आंसर्स इधर लिख देना। अब वो कह रहे हैं आपको वर्ड्स एंड और बट यूज़ करने हैं और ज़्यादा से ज़्यादा सेंटेंसेस बनाने हैं राजीव की फैमिली के बारे में। अब जैसे एग्जांपल दी रखी है, grandpa and grandma get up early in the morning. ठीक है, दादा और दादी दोनों सुबह जल्दी उठते हैं। Grandpa is walking but Rajiv is jogging. Grandpa जो है वो वॉक कर रहे हैं लेकिन राजीव जो है वो जॉगिंग कर रहा है। ठीक है, एंड मतलब हिंदी में और हो जाता है और बट मतलब लेकिन हो जाता है। ठीक है, तो आपको उस हिसाब से सेंटेंसेस बनाने हैं। Father and mother do exercises and remain fit and healthy. ठीक है, फादर और मदर जो है, एंड मदर मतलब और mother, do exercises to remain fit and healthy. Healthy और फिट रहने के लिए वो एक्सरसाइजेस कर रहे हैं। Father is lifting weights, father weight lift कर रहे हैं, भार उठा रहे हैं, बट लेकिन mother is doing yoga, mummy जो है वो योगा कर रहे हैं। Rajiv is jogging and Sita is skipping. Rajiv जो है वो जॉगिंग कर रहे हैं और जो सीता है वो स्किपिंग कर रही है। Grandpa is walking but grandma is drinking milk. Grandpa जो है वो भाग रहे हैं, सॉरी वॉक कर रहे हैं, सैर कर रहे हैं, लेकिन जो ग्रैंडमा है वो दूध पी रही हैं। ठीक है, तो इस तरीके से आप अपने अलग सेंटेंसेस भी बना सकते हो। Watch the arrow pierce the apple, तो ये आपको खुद से करना है। Would you like to see the arrow piercing the red apple? Bring the page close to your face, touch the star with nose and then look at the picture. ठीक है, तो ये आपको खुद से करना है।
आप जब ये नोज़ को अपने स्टार पे लेके आओगे तो आपको क्या दिखेगा कि ये जो एरो है उसने रेड एप्पल को चीर दिया है। ठीक है, इंटरेस्टिंग है, करके देखो सारे अभी पॉज करके। So fill in the grid with words given below. You can use one word more than once. ठीक है, हर एक वर्ड को आप एक बारी से ज़्यादा यूज़ कर सकते हो। तो नेम ऑफ द गेम क्या है, what you play with means आप किसके साथ खेलते हो वो game, where you play it कहाँ पे खेलते हो, और नंबर ऑफ प्लेयर्स कितने होते हैं उसमें। ठीक है, अब क्रिकेट के बारे में है तो क्रिकेट किसके साथ हम खेलते हैं, बैट और बॉल के साथ। वेयर यू प्ले इट कहाँ खेलते हैं, ग्राउंड में। कितने लोग होते हैं, कितने प्लेयर्स होते हैं, 11। तो विल राइट 11। हॉकी, हॉकी हम किसके साथ खेलते हैं, स्टिक और बॉल के साथ। हम कहाँ खेलते हैं, स्टेडियम में। कितने प्लेयर्स होते हैं, 11। टेबल टेनिस हम खेल कहाँ खेलते हैं, किसके साथ खेलते हैं, टेबल, रैकेट और बॉल के साथ। और कहाँ, स्टेडियम में। कितने प्लेयर्स होते हैं, 2 टू 4। और इसी तरीके से फुटबॉल, फुटबॉल हम फुटबॉल के साथ खेलते हैं, स्टेडियम में खेलते हैं और 11 प्लेयर्स होते हैं। ठीक है, अब इस तरह इन्होंने कहा है using the information in the grid write a sentence. हमें एक एक सेंटेंस बनाने हैं गेम के बारे में, एक कर रखी है उन्होंने। That cricket is an outdoor game, cricket जो है वो हम बाहर जाके खेलते हैं। We play it with bat and ball, bat और बॉल के साथ खेलते हैं। And there are 11 players in the game. और कितने जने होते हैं वहाँ पे, 11 प्लेयर्स होते हैं जिनके साथ हम खेलते हैं। सो, अब हॉकी के बारे में करते हैं। Hockey is an outdoor game, hockey outdoor game है, बाहर खेलते हैं। We play it with stick and a ball, हम बॉल और स्टिक के साथ खेलते हैं। There are 11 players in the game, और कितने प्लेयर्स हैं, 11 लोग हैं। इसी तरीके से table tennis is an indoor game, table tennis जो है वो इंडोर गेम है, वो हम घर के अंदर भी खेल सकते हैं। We play it by using a table, a racket and a ball. हम वो कैसे खेलते हैं, टेबल की मदद से, रैकेट की मदद से और बॉल की मदद से। These there are 2 to 4 players in this game. इस गेम में 2 या 2 से 4 जने खेल सकते हैं। अब football, football is an outdoor game, football बाहर की गेम है। We play it with a football, football के साथ खेलते हैं। There are 11 players in this game, और इसमें 11 लोग खेलते हैं। ठीक है, the following words are use in various sports, list them under the sport that they are use in. ठीक है, अब ये किस किस गेम में ये वर्ड्स यूज होते हैं उसमें देखना है। अब गुगली जो है वो गुगली कहाँ यूज होते हैं, क्रिकेट में। गोल, गोल कहाँ यूज करते हैं, हॉकी में। हॉकी में कहते हैं ना गोल हो गया। फुटबॉल में भी कहते हैं गोल हो गया। एल बी डब्ल्यू कहाँ कहते हैं, एल बी डब्ल्यू हम क्रिकेट में कहते हैं, मतलब लेग बाय विकेट। ठीक है, पेनल्टी कहाँ होती है, पेनल्टी होती है फुटबॉल में। फ्री किक, फ्री किक हमें मिलती है फुटबॉल में। पेनल्टी कॉर्नर कौन सा होता है, पेनल्टी कॉर्नर होता है हॉकी में, राइट।
तो इससे हमारा चैप्टर ऑलमोस्ट फिनिश हो गया। मैं आपको बताती हूँ इसके आगे क्या है। अ पपेट हेड, इसमें आप ओल्ड टेनिस बॉल यूज़ कर सकते हो जिसमें उसका बाउंस इसमें ख़त्म हो चुके हैं, ठीक है। उससे आप पपेट, पपेट बना सकते हो, लिटिल गर्ल की तरह वो लगेगा in a skirt and is very quick and easy to make, बहुत आसानी से बन जाएगा। आप पिक्चर को देखो, ठीक है। इसमें आपको एक टेनिस बॉल चाहिए, एक सुई चाहिए, नीडल, वूल चाहिए, धागा जो होता है जैसे बुनाई वाला धागा होता है ना, सर्दियों में स्वेटर जैसे बनते हैं उसको वूल कहते हैं, कलर्ड क्लोथ, कोई भी रंग बिरंगा कपड़ा हो जाएगा, ठीक है। तो उस तरीके से आपको ये इस तरीके से बनानी है, आपकी डॉल इस तरीके से रेडी हो जाएगी। अब आपको ये खुद से आप पेरेंट्स की हेल्प लेके बना सकते हो। पेरेंट्स अपने बच्चों की प्लीज़ हेल्प कीजिएगा, जैसे भी आप बना सकते हो। Write two sentences on your puppet. I have a lovely puppet, मेरे पास बहुत प्यारा पपेट है। It dances beautifully in the puppet show, वो बहुत अच्छे से पपेट शो में डांस करता है। पपेट होता क्या है, कठपुतली कहते हैं ना, जैसे कठपुतली का आपने खेल देखा होगा, तो आप अपने बच्चों को दिखाइए कि कैसा होता है कठपुतली का शो। और कठपुतली होता है उससे आप खुद से उसको मूव करते हो, तो ये चीज़ें आप दो लिख सकते हो इस बारे में, ठीक है। So with this we have finished our chapter. कुछ और क्वेरीज रहती है तो कमेंट कर को करो, and don't forget to like this video, और जितना हो सके अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करो, अपनी पूरी क्लास के साथ ये वीडियो शेयर करो सो दैट उनकी भी हेल्प हो सके। Right, till then take care and bye.